नाजरीन आदाब, V.S.M. प्राइम में आपका तहे दिल से स्वागत है मैं हूँ आपकी मेजबान और आज हम आपको लेकर चलते हैं वाशिम जिले के मंगरूल पीर, जहां देखने को मिली साम प्रदाइक सद्भाव की बहतरीन मिसाल हमारे समवाददाता गजनफर हुसेन की खास रिपोर्ट आपके सामने पेश है मंगरूल पीर में हर साल की तरह इस बार भी गणेश विसरजन के पावन मौके पर भाईचारे और एक ताका अनूठा नजारा देखने को मिला जब गणेश विसरजन का जुलूस दरगाह चौक और मुस्लिम इलाकों से गुजरा तो मुस्लिम समाज ने खुले दिल से इस जुलूस का स्वागत किया हजर्त दादा हयात कलंदर ट्रस्ट के नेतरित्व में सदियों से चली आ रही इस परंपरा ने एक बार फिर यह साबित कर दिया कि मंगरूल पीर की गंगाजमनी तहजीब आज भी जीवित है ट्रस्ट के अध्धक्ष अलहाज शम्शोद दिन जागीरदार जिन्हें लोग लाल बादशाह के नाम से भी जानते हैं ने बताया कि हिंदू मुस्लिम भाईचारे की ये बुनियाद हमारे पूर्वजों ने सदियों पहले डाली थी और आज भी इसे दोनों समुदाए मिलकर निभाते आ रहे हैं इस मौके पर बिर्बलनात महाराज का जुलूस दरगाह चौक पहुँचा जहां मुस्लिम समाज ने न सिर्फ जुलूस का स्वागत किया बलकी मंडल के सदस्यों और पुलिस प्रशासन का समान भी किया इस जुलूस में सामप्रदाइक सौहार्थ का और एक बड़ा उदाहरं तब देखने को मिला जब मस्जिद के पास से गुजरते समय संगीत और ढोलताशे को बंद रखा गया ताकि मस्जिद का पूरा सम्मान हो सके इस मौके पर मौझूद जिला पुलिस अधीकशक अनुजदारे, पुलिस निरीकशक सुधाकर आड़े और उनकी टीम ने भी इस अद्वितिय सामप्रदाइक सौहार्थ का हिस्सा बन कर इसका स्वागत किया नाजरीन, जब देश के कई हिस्सों में सामप्रदाइक तनाव और नफरत की घटनाएं देखने को मिल रही हैं वही मंगरूल पीर जैसे शहर हमें यह याद दिलाते हैं कि हिंदुस्तान की असली ताकत उसकी एकता और भाईचारे में है तो ये थी मंगरूल पीर की खास खबर ऐसे ही और भी प्रेयरनादायक समाचारों के लिए जुड़े रहें वियसेम प्राइम के साथ एक शाकी हाते हमर जाए मिश्क जाए एक जहती अरेकता यक जहती को देख हमारी दुश्मन की हैरान हमारा प्यारा हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान झाल सकती ना जिस प्रयम में ऐसक्ता प्रप्ले जीजिए लाइज कर डपा दोरे जागा हो जा जागा लागा जागा जागा जाता जागा जागा टुर्टा जागा जाता...